है। अगर कोई बंदा सस्ते नशे करके भैया गत्ते के साथ अगर वैसलीन का पाउडर छिड़क के भी फूक रहा है ना भाई तो भी तो भी वो ऐसी ड्राइविंग नहीं करेगा pubg में भी और असली ज़िंदगी में भी। और मुझे नहीं पता क्यों। तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome और स्वागत है आपका एक बड़ा न्यू गलत सीन से भरे हुए गेम प्ले में। भैया इसमें तो कुछ ज़्यादा ही है। मतलब होता है ना भाई, एक टाइम पे होते गलत सीन, ठीक है, चलता है यार। इसमें भैया स्टार्टिंग में होने वाले गलत सीन बीच पे भी होंगे भाई, दीवार के पीछे गोलियाँ पड़ेंगी तुम्हारे भाई को तो यार वो तो है ही, उसके बाद एंड में भी गलत सीन होंगे। तो भाई पूरी भरी हुई है ये वीडियो गलत सीन से, और यहाँ पे आते ही मुझे सिर्फ़ एक कट्टा मिला है अभी तक, है ना, ऊपर नीचे हर जगह लूट के देख लिया, सिर्फ़ कट्टा मिला है, लेकिन मेरे टीममेट को एक गन मिल जाती है, और यहाँ पे बंदे भी आ रखे होते हैं गन फाइट लेने, तो मैं बोलता हूँ भैया धैड़ पैड़ गन गिराओ, नहीं तो गलत सीन हो जाएँगे हमारे साथ। अब यहाँ पे मुझे एक गन नहीं मिलती, लेकिन भाई ये जो बंदे हैं ना, दो दो गन टंगा के लाए हैं। एक गन पीठ में पड़ी है, एक स्कारल चला रहा है भाई, और उसके ऊपर से एक और बंदा हम पे रस कर ही रहा होता है, तो मैं बोलता हूँ इसे भी पेलो पहले। और इस बंदे को तो भाई पता ही नहीं था कि ये ज़िंदगी में कर क्या रहा है यहाँ पे, है ना भाई, कहीं इधर उधर भटक रहे हैं, दरवाजा खुला बंद करके अंदर घुस गए भाई, फिर भगे जा रहे हैं यार। ऐसे रस करोगे भाई तो सीधा पेटी ही बनेगी यहाँ पे। अब भैया गोली की ऐसे ही कमी पड़ रखी है यहाँ पे, है ना, बची कुची जो भी गोलियाँ हैं वो मैं प्री फायर कर देता हूँ और किसी को भी नहीं ठिला पाता, तो मैं बोलता हूँ यार अब तो रस करना ही पड़ेगा। और अब जो गलत सीन होने वाला है ना भाई, मजा आने वाला है बिल्कुल ही।
बाहर है बे। पैंट पे मारा उसने। फिनिश करने वाला था पैंट पे लग आ गया बाहर।
अब भैया मुझे ना कोई भी शौक नहीं है कि मैं ऐसी गने चलाऊं जिनको बार बार दबाना पड़ता है गोली निकालने के लिए, लेकिन क्या करे, देखो तुम्हारे भाई ने प्री फायर में सारी एम फोर की गोलियाँ तो फूक दी, और जब जरूरत पड़ी एम फोर की गोलियों की भैया रिलोड का बटन पेला भाई, रिलोड ही नहीं हो रही गन, बाद में पता चलता है गोली खत्म हो चुकी है। और वो तो अच्छा हुआ भैया एक म्यूटेंट वगैरह पड़ी थी मेरे पे, है ना, एम सेवन सिक्स भाई क्या बोलते हैं यार उसे, खैर वो सब छोड़ो, इन लोगों को जैसे तैसे पेला है। और जब मैं रिवाइव कर रहा था ना भाई, मेरी सबसे ज्यादा बॉट से फट रही थी, ऐसा नहीं है कि भाई कोई बंदा आ जाएगा मुझे पेल देगा यार, मुझे बॉट से हद से ज्यादा डर लग रहा था उस टाइम पे, क्योंकि बॉट पेलता है ना भाई सीधा लगती है, बंदा का तो एम मिस हो जाता है, लेकिन भैया बॉट ना यार गड़बड़ कर देता। अगर बॉट वहां पे आ जाता तो एक एचपी कलच कुलच करके तुम्हारा भाई बच गया। और छह सात कितनी किल हो गई भैया, छह किल हो चुकी है। और उसके बाद देखो ये मुझे ये जो भाड़े पे रॉयल पास लिया था उससे ये स्किन भी मिल गया है ना। और स्किन के साथ साथ यहाँ पे एक बंदे ने फ्लेयर ड्रॉप मंगा रखी है, ठीक है, फ्लेयर ड्रॉप मंगा रखी है। और मानो या ना मानो यार तगड़ी गन अभी से मिलने वाली है मुझे। और एम के चौदह भी चलाएंगे तो खतरनाक ही सीन होंगे यार इस मैच में।
ओ राजा।
अब मैंने देखा भाई एक बंदा ग्रोजा पटका रहा है भाई, मैंने बोला यहां पे रुकना ही पड़ेगा, मुझे कुछ नहीं पता, इसे जैसे भी पेलो भैया, भले ही किसी की भी पेटी बने हम दोनों में से यार, वो ग्रोजा मांगती है। हाँ अगर मेरे, मेरी पेटी बन गई तो गड़बड़ हो जाएगी, लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि पेल दूं इसे जैसे तैसे। अब हमारे भाई इधर पे ठीपी भी ले रहे होते हैं ना, पहले भाई ने चौड़ में फायर किया, इन्हें लगा होगा कि भाई हम तो भग गए यार, है ना, भाई पे ग्रोजा थी, भाई की चौड़ थी, इन्हें लगा हम इनकी चौड़ से डर के भग गए होंगे, लेकिन हम यहाँ पे गाड़ी रोक के इन्हें पेलते। ये बंदा सोलो स्क्वाड खेल रहा था भाई, और भाई सोलो स्क्वाड खेलने के बावजूद इस भाई ने मिलिट्री के पास चलाई थी भाई फ्लेयर। और हम जैसे भूखे फ्लेयर के नंगे बंदे बहुत आते हैं यार, तो हमने इसे पेल दिया और हमें पेलने कोई और आ गया है, है ना। मिलिट्री जैसी जगह में फ्लेयर चली हो और बंदे ना यार, ऐसा बहुत ही कम देखने को मिलता है। खैर वो लोग उधर से गोलियां चला रहे हैं, मेरे पे खार 98 पड़ी है और इस पे सिर्फ लाल बिंदु लगी है, लेकिन यार भाई की इतनी सस्ती स्नाइपिंग की पेल ही देता हूं। मैं ना कभी-कभी समझ नहीं पाता भाई कि मेरा और स्नाइपिंग का सीन क्या है। ठीक है, यहाँ पे लाल बिंदु लगा के मैंने उस बंदे को पेल दिया भाई, काफी दूर था वो, लाल रेड डॉट से पेल दिया भाई को। और यहीं पे अगर आठ एक्स होता ना तो भैया शायद शॉट मिस मास हो जाता, लेकिन पेल ही दिया कैसे भी।
ग्रोजा के साथ आओ आते हैं ना।
अब यहाँ पे आगे एक बंदा रस कर रहा है, ठीक है, और मेरे टीममेट को ये पड़ी है कि भैया ग्रोजा के साथ कौन सी गन आती है, है ना। ग्रोजा के साथ एडब्ल्यूएम आती है। देखो ऐसा जरूरी नहीं है क्योंकि ड्रॉप में दो स्नाइपर आती हैं, या तो भैया आपको एम के चौदह मिलेगी या तो एडब्ल्यूएम मिलेगी। और इस टाइम पे एम के चौदह ही होती है जो इसने छोड़ दी होती है इस बंदे ने बेरहमी से। चिंता मत करो यार, तुम्हारा भाई उठाएगा और तगड़ा स्प्रे देगा उससे सिक्स एक्स का।
हेलो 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 आवाज़ आ रही है?
और वहां पे वो बंदा मेरे ख्याल से एक बॉट पेलने में बिजी था, ठीक है। नेट नूट किसने किया मुझे नहीं पता, लेकिन क्योंकि यार ऊपर कोई और मुझे दिखा नहीं, या तो उसने पेल दिया होगा या तो बॉट होगा यार। खैर जो भी सीन था मैंने उसे नॉक किया। और अब देखो भैया यहां पे आपको लगेगा धूम 69 की शूटिंग चल रही है।
भाई ये बंदा इस तरह लाया ना भाई, गाड़ी इतनी तेजी से भगा के लाया कि होता है ना भाई जब खाना छूट जाता है शादी में तो आप भगाते हुए जाते हो गाड़ी को, या नहीं जाते हो, या मैं ही ऐसे सीन करता हूं ना ताकि फ्री का खाना मिले। खैर जो भी हो भैया, ये तेजी में लाता है गाड़ी और मैं इसकी तेजी में पेटी बना लेता हूं। और मुझे ना एम के चौदह दिखती है फ्लेयर में, यार मेरा दिल दुखता है। मैंने बोला यार ऐसे कैसे, ऐसे कैसे कोई एम के चौदह को छोड़ सकता है, तो मैं उठा लेता हूं। और मानो या ना मानो यार बहुत ज्यादा तगड़ी गन है। और एम के चौदह प्लस ग्रोजा भैया जीतने के चांसेस काफी बढ़ जाते हैं और ए डब्ल्यू एम भी मिलेगी बाद में।
तीन बंदे। एक बंदा ऊपर क्या कर रहा है?
मैं कुछ नहीं बोलूंगा, ठीक है, मैं pubg की एक भी बुराई नहीं करूंगा, लेकिन आप देखो ठीक है, क्या मैं अकेला ऐसा बंदा हूं जिसे यह दिख रहा है कि मैंने किराउच का बटन दबा दिया था, मेरा सर हट गया था ऊपर से, उसके बाद भी मेरे सर पे दो गोली लगती है और मैं धैड़ पैड नॉक। मैं कुछ नहीं बोलूंगा यार, pubg गेम सही करो मत करो यार, मैं कुछ नहीं बोलूंगा इस बार, ठीक है। आप खुद देख लो, एक बार रिवाइंड करके देख लेना, स्लो मोशन मैंने पेल ही दिया है वैसे भी, है ना, सस्ता वाला, लेकिन एक बार रिवाइंड करके भी देख लेना कि क्या मैं बैठ गया था, क्या मैं कवर में था कि नहीं। खैर अब मुझे गुस्सा आ जाता है तो एम के चौदह जिंदाबाद।
ये वो टीपीपी ले रहा था ऊपर। एक
मुझे मतलब ये सीन देख के ना कि भाई दीवार में कवर वगैरह आने के बाद भी, कवर में आने के बाद भी गोलियां लग रही है, मुझे गुस्सा टैप आ गया। मैंने बोला भाई अब ऐसे भी ठिल रहा हूं मैं तो क्यों ना बगैर हिल करे रस करता हूं, और रस करने की जरूरत नहीं पड़ी। यहीं पे आया मैं गाड़ी तक और एम के सोलह नहीं एम के चौदह प्लस छह एक्स का स्प्रे पेल के यार डेड पैड नॉक कर दिया। तो भाई लोग यार इस सस्ते स्प्रे के लिए तीन बंदे ठिलाए तुम्हारे भाई ने ऊपर पे, वो भी एम के चौदह के सस्ते स्प्रे से यार डेड पैड लाइक पेल दो। लाइक के बटन को ना इस बार नाक से नीला करने की कोशिश करो। मुझे पता है मैं हमेशा अजीब से तरीके बताता हूं, लेकिन ट्राई करो यार कि क्या आप नाक से नीला कर पाते हो। अगर नीला कर पाते हो तो बता देना, और अगर आप पहले ही नीला कर चुके थे मेरे बोलने से तो भी मुझे कमेंट करके बताना यार। नीला कर दो बस लाइक के बटन को डेड पैड बिल्कुल। और आगे जाके और भी गलत सीन हो उससे पहले हम फटाफट बात कर लेते हैं हमारे स्पॉन्सर की। तो इस ऐप या फिर वेबसाइट का नाम है वन एक्स बेट, जो कि एक बहुत बड़ी और ट्रस्टेड बैटिंग वेबसाइट है। देखो जैसे मुझे यहाँ पे धोखा हुआ ना, अभी कवर में आने के बाद भी गोलियां पड़ी, ऐसा धोखा आपको वन एक्स बेट में नहीं होगा क्योंकि ये एक ट्रस्टेड वेबसाइट है और इसकी कोलैबोरेशन बार्सिलोना, चेल्सी ऐसे बड़े बड़े ऑर्गेनाइजेशन और फुटबॉल क्लब्स के साथ है। तो यार ये एक हंड्रेड परसेंट सौ प्रतिशत ट्रस्टेड ऐप है और इसकी मदद से आप sports, e sports, cricket, football, basketball, gulli danda, pubg, pubg mobile, हर किसी पे बेट लगा सकते हो और अपनी प्रिडिक्शन स्किल्स के थ्रू पैसे अर्न कर सकते हो। साथ ही साथ आपको सात हजार रुपए तक का बोनस मिलेगा आपके फर्स्ट डिपॉजिट में अगर आप मेरा प्रोमो कोड यूज करते हो, जो कि आपको कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। और इससे पैसे विड्रॉ करना भैया बिल्कुल हलवा है, आसान है। तो आप इस ऐप को ट्राई कर सकते हो, लिंक कमेंट सेक्शन में होगी, बिल्कुल टॉप में।
कभी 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 ना मैं समझ नहीं पाता कि क्यों कुछ लोग क्यों मंगाते हैं ये B M D R B R D M. हाँ बी आर डी एम को भैया मुझे तो दुख होता है फ्लेयर की गनों के लिए जब ये मंगा के वेस्ट किया जाता है फ्लेयर को। अब मैं इधर भी और उधर भी एक एक बंदे नॉक कर देता हूं भैया, किसी की किल नहीं मिलती। ठीक है, देखो मुझे ना ज्यादा शौक है नहीं ये जो टपाटप होता है ना, मिनी चौदह, S K S, S L R या ये सब मेरे से चला ही नहीं जाती, लेकिन एम के है तो मैं बोलता हूँ यार आज ट्राई करके देखा जाए, देखते हैं कैसी फीलिंग आती है। तो देखो इतना बढ़िया शॉट तो नहीं लग रहा है, लेकिन हाँ एक आध बंदे नॉक कर दिए, लेकिन भैया किल नहीं मिली तो दुख ज्यादा हो रहा है इस बार। और देखो यार वो जो B R D M, B M D R जो भी है ना भाई, वो काम आती है। ठीक है, अगर आप उसे तब चला रहे हो जब सर्कल हद से ज्यादा छोटा हो चुका है, है ना। देखो अभी सर्कल काफी बड़ा है, इन लोगों ने अभी से फ्लेयर की ऐसी तैसी कर दी वो चला के, और बी आर डी एम की हम ऐसी तैसी कर देंगे। यहां पे ना भाई इस मैच में ना मेरे साथ उल्टा हो गया सीन, सीन शॉट पूरा उल्टा हो गया। मतलब आपने देखा होगा यार पत्तों में झाड़ी में एडजस्ट करता रहता हूं, लेकिन इस बार उस बंदे ने पेड़ के पत्तों से एडजस्ट कर दिया यार, नॉक कर दिया भाई ने मुझे कतई। लेकिन यार नॉक होने के बाद भी, नॉक होने के बाद भी मुझे चैन नहीं है, ग्रोजा पटका रहा हूं। मतलब मुझे आधी गोली भी लगेगी ना, अगर कान के बगल से भी जाएगी तो भी मैंने नॉक हो जाना इतनी हेल्थ में। लेकिन उसके बाद भी मैं ग्रोजा पटका रहा हूं, ऊपर से देखो जोन भी आ रहा है, फिर भी भाई ढीठ होने के कारण हील ना करके मैं पहले ग्रोजा पटकाता हूं, एक बंदा नॉक करता हूं, किल मिल जाती है उसकी, कोई टेंशन की बात नहीं है। और उनकी गाड़ी ऐसी तैसी कर देता हूं और एक बंदा भगते हुए दिखता है मुझे। अब भैया ब्लू जोन आ चुका है, हेल्थ की ऐसी तैसी हो रही, लेकिन उसके बाद भी बंदे पेल रहा हूं मैं। अब उस बंदे के नेट ने नशे दे दिए थे या वो खुद नशे में था यार मुझे नहीं पता, और कसम से मुझे पता भी नहीं करना क्यों, क्योंकि भैया जोन ऐसी तैसी कर रहा है मेरे हेल्थ की, तो मैं सुई साई घोप देता हूं है ना अपनी छाती छूती में, उसके बाद बोलता हूं यार अब निकलो। मतलब देखो ढीठ होने की भी ना एक सीमा होनी चाहिए, जो कि मैं हमेशा पार करता रहता हूं और जैसे तैसे बच जाता हूं। लेकिन भैया मैं बोलता हूं यार अब निकल लेना चाहिए हमें, इससे पहले कि कोई और गलत सीन हो जाए। तो यहाँ पे उसके बाद मैं देखता हूँ कि भाई बंदे किधर है ना, स्मोक वगैरह बना के भग चुके होते हैं। तो मैं भी बोलता हूँ यार निकलते हैं यार, अब टाइम आ गया है, निकलना होगा। लेकिन निकलने के बाद ऐसा नहीं है कि मैं भग जाऊंगा कहीं और, नहीं यार, जोन के अंदर आके, जोन के अंदर आके मैं दोबारा बाहर जाऊंगा सिर्फ और सिर्फ बंदे ठिलाने के लिए, क्योंकि भैया जो लालच है ना अलग लेवल की है किल की।
और इन बंदों पे गाड़ी गुड़ी कुछ नहीं होती, ठीक है, बीएमडीआर जो भी इन्होंने मंगाई होती है वो तबाह कर चुके होते हैं हम। तो ये भक्के आ रहे होते, ये शायद दूसरी स्क्वाड थी। तो एक को मैं धैड़ पैड स्प्रे दे के नॉक करता हूं और सांप को देखो आप कहां हैं।
मुझे मार रहा है।
अब देखो इस मैच में कितने गलत सीन हो चुके हैं, ठीक है। एक एचपी क्लच कर चुका हूं मैं, ठीक है। उसके बाद भैया दीवार के पीछे नॉक हुआ, उसके बावजूद भी जो स्क्वाड लड़ रही होती है स्कूल में उन्हें पेल चुका हूं मैं। और उसके बाद यहां पे आके जोन के बाहर जाके एक सांप से अगर मैं ठिलता तो सोचो सोचो किस लेवल पे मुझे दुख होता भैया, दिल के टुकड़े टुकड़े हो जाते यार, और गुस्सा बहुत ज्यादा आता। लेकिन भाई सांप को मैंने स्पॉट कर लिया, पता नहीं क्या ही कर रहा था वो, मेरे ख्याल से हीलिंग पेल रहा होगा लेट के। तो उसकी वहीं पे पेटी बनाई, एक और किल मुझे मिल गई जिसे मैंने नॉक किया था। और एक बंदा इनका शायद आखिरी बंदा है जो नीचे की साइड भग चुका है। और मानो या ना मानो यार, हम सबको पता है वो सांप बन चुका है। तो यहाँ पे आके हम थोड़ा सा गाड़ी गुड़ी घुमाते हैं, ठीक है, बंदा नहीं मिलता तो मैं बोलता हूँ ठीक है यार चलो दो तीन बंदे तो पेल दिए उस, उस स्क्वाड के, निकल लेते हैं अब दूसरी जगह जाते हैं। तो दूसरी जगह के घुमाने के बाद इधर उधर भटकता हूं मैं, फिर मुझे स्कूल की तरफ बंदा दिखता है। और जहां तक मुझे लग रहा है ना भाई, ये वही बंदा है जो उधर पे गायब हो गया था जोन के बाहर पे। और जिस हिसाब से इस बंदे की सीधा पेटी बनी ना, सीधा लिखा आया कि भैया तुमने इसे ठिला दिया, मुझे 90% लग रहा है ये वही बंदा था जो उधर पे गायब हो गया था, ये भगभुग के इधर आया होगा। हमने एक गाड़ी भटकाई थी, बहुत जगह घुमाई, कोई नहीं मिला, और वापस इधर चक्कर लगा ही रहे थे कि ये मुझे यहाँ अंदर भगते हुए दिख गया, तो इसकी पेटी बना दी। और अब तैयार हो जाओ क्योंकि एक और, एक और गलत सीन होने वाला है। यहाँ पे हमें एक बग्गी दिखती है, ठीक है, और हम हैं ढीठ, है ना, बग्गी दिखे बाइक दिखे भैया बंदा नंगा भगते हुए दिखे, पीछा करके पेलने की कोशिश हमेशा करते हैं हम। तो यहाँ पे मेरे पे ग्रोजा है, एम के चौदह है, जिसपे लाल डॉट पेल चुका हूं मैं। मेरा टीममेट गाड़ी चला रहा है और भाई मुझे नहीं पता क्यों लेकिन इतनी सस्ती ड्राइविंग कर रहा है ना भाई। आप बोलोगे यार क्यों ऐसा कोई क्यों करेगा, तो देखो यार क्या ही गलत सीन होते हैं, मजा आ जाएगा।
ऊपर पे उसने उसकी वजह से उसकी वजह से यार उसने ठोक दी
अब यहाँ पे ना भाई एक बात मैं आपको लिख के दे सकता हूं, ठीक है, आपको विश्वास भी नहीं होगा लेकिन हाँ ये सही है। अगर कोई बंदा सस्ते नशे करके भैया गत्ते के साथ अगर वैसलीन का पाउडर छिड़क के भी फूक रहा है ना भाई, तो भी, तो भी वो ऐसी ड्राइविंग नहीं करेगा, pubg में भी और असली जिंदगी में भी। और मुझे नहीं पता क्यों लेकिन हमारे भाई ने इतनी घटिया गाड़ी रोकी कि गाड़ी के साथ साथ हमारी भी ऐसी तैसी होने वाली है भाई, पूरे फुल नशे में खेल रहा होता है और कितने महंगे नशे होते हैं यार मुझे भी नहीं पता।
खैर अब जो हो गया वो हो गया है ना, हम फंस चुके हैं। गाड़ी के नाम पे हम पे कद्दू भी कुछ नहीं है, कवर के नाम पे ये इतने सस्ते पेड़ है ना, मैं बता रहा हूँ यहाँ पे आप बच नहीं सकते। अगर जो आपके सामने खेल रहा है भाई, अगर उस पर थोड़ी सी भी इधर उधर करने की जगह होगी ना भाई, अगर वो खिड़की भी चेंज करेगा तो भी आपको गोलियां पड़ेंगी। अब देखो ये हमारे टीममेट की बात हो गई, अब मेरी बात करते हैं। मैं इतना लालची इंसान हूं ना भाई, क्या ही बताऊं। ये जो समोक किया है ना, मैंने भगने के लिए नहीं किया है, मैंने पेटी लूटने के लिए किया है। अब देखो A W M sniper rifle की मैं हद से ज्यादा इज्जत करता हूं यार। ए डब्ल्यू एम पड़ी हो और उसे मैं ना उठाऊं ना भैया, पाप चढ़ सकता है। और अगर मैं यहाँ पे ना उठाता नहीं है तो शायद हम मैच हार जाते। तो मैं बोलता हूँ भैया भले मेरी पेटी बन जाए, लेकिन मैं कोशिश जरूर करूंगा ए डब्ल्यू एम को उठाने की। तो स्मोक फूक दी है मैंने और उठा ही ली।
स्मोक ड्रॉप कर रहा है, स्मोक कर दे।
अब इसके बाद भाई मैं ए डब्ल्यू एम का एक फटका पेलता हूं, ठीक है। जैसी गोली पहुंचने वाली होती है ना उसके सर पे भाई बंदा हट जाता है, बिल्कुल मुंह फेर लेता है, दिल मोड़ लेता है, निकल लेता है वहां से। मैं बोलता हूं कोई नहीं यार, चलो रिवाइव करने का तो मौका मिला, और वो भी संभल के पीक करेंगे। अब ऐसा मुझे लग रहा है अब करेंगे कि नहीं मुझे नहीं पता, लेकिन मेरे पे भी ए डब्ल्यू एम है यार, तो उन्हें भी थोड़ा तो डरना चाहिए। लेकिन सीन ऐसा है ना भाई, उन पे भी ए डब्ल्यू एम है तो वो भी फुल जोश में है, और वो घर के अंदर भी है यार, तो वो तो जोश में होंगे ही होंगे। और उसके बाद मैं पीछे स्कोप खोलता हूँ, है ना, पीछे से भी गोलियां पड़ रही होती है, तो मैं सोचता हूँ क्यों ना देख लूं। देख के भैया दो बंदे होते हैं उस स्नाइपर टावर में, मैं बोलता हूँ भैया यहां से निकल लो, नहीं तो सौ प्रतिशत, सौ प्रतिशत पेटी बनेगी हमारी।
यार कैसे?
अब ये इस गलती से हेडशॉट पेलने के बाद ना मैं खुश होता हूं भैया, खुशी के ठिकाने नहीं होते। मैं सोचता हूं कि चलो भैया टाइम मिल गया, साइड में जो स्नाइपर टावर है वहां पे बैठ जाऊंगा मैं। लेकिन उतने में ही पता चलता है कि हमारे भाई को भी ए डब्ल्यू एम चटका दी गई है। तो यहाँ पे मैं भी रिवाइव करता हूँ, उन लोगों ने भी रिवाइव किया होगा भाई। रिवाइव करते मैं भग लेता हूँ भाई, और जो स्पीड में भगता हूँ ना यार पूछो मत। और कवर में आके भैया ए डब्ल्यू एम रिलोड वगैरह करके सिर्फ और सिर्फ मुझे एक ही चीज दिख रही है, वो स्नाइपर टावर, और वहां पे नहीं पहुंचे ना यार, बचने के बहुत ज्यादा कम चांसेस हैं। तो यहाँ पे आ जाता हूं मैं, ये सस्ते पेड़ों में देख रहा हूं, और ये पीक के साथ क्या ही नशे हो रहे हैं मुझे नहीं पता। उस बंदे को मैंने एक शॉट दिया, लेकिन ये जो घर वाले बंदे होते हैं ना उसको पेल देते हैं। मतलब मेरी बस गोली बर्बाद गई, मैंने बस डैमेज दिया और उन लोगों ने किल ले ली। खैर कोई सी नहीं यार, कम से कम उस बंदे की वजह से, उस बंदे के ठिलने की वजह से मैं स्नाइपर टावर तक तो पहुंचा यार। अब ना जैसे मुझे वो धुआं दिखता है ना भाई, जो पेटी बनने के बाद जो धुआं आता है ना, वो देख के मेरी जान में जान आती है। क्योंकि अब सीन क्या है, वहां पे दो स्क्वाड आ चुकी है, घर पे दो स्क्वाड आ चुकी है। इसका मतलब अपने को थोड़ा सा टाइम मिलेगा यहाँ से जोन में भगने का।
और इससे पहले कि हम भग भूक पाते, हमारे भाई फिर से नॉक हो जाते। भाई भाई ने कहते सस्ता गत्ता फूक रखा है यार इस मैच में। लेकिन कोई सीन यार, अभी अपन लोग कवर में है। हमारे भाई बिल्कुल स्नाइपर टावर के नीचे नॉक हो रखे हैं, तो कोई सीन है नहीं, आराम से रिवाइव देंगे। और ये लोग इतनी सारी गोली चला रहे होते हैं ना भाई, मेरी यहाँ से निकलने में फटरी होती है। लेकिन जैसे तैसे करके मैं पीछे की साइड आता हूँ, रिवाइव वगैरह पेलता हूँ, और बस मैं इंतजार कर रहा हूँ कि आगे वाले बंदे लड़ाई करना चालू करें, जो कि होने वाली है शुरू, है ना। ऊपर जो हलचल दिख रही है ना भाई, साफ पता चल रहा है रस रूस हो रहा है, तो मौके पे दो रन लेने की पूरी कोशिश करेंगे हम। और ये गोलियों की आवाज सुनते ही ना मैं चिल्लाता हूं भाई कि अभी नहीं तो जभी नहीं, निकलो, रस करो, यही टाइम है, यही मौका है। अब भगते भगते रास्ते में मैं एक बंदे को तो पेल देता हूं, लेकिन यार बात यह है कि वहां पे दो स्क्वाड लड़ रही थी, तो यहाँ पे स्मोक वगैरह बना दिए गए हैं। मैं घर पे घुस चुका हूं क्योंकि बाहर यार कौन कहां पे लेटा हो किसे पता, तो घर पे घुसते ही बंदा दिखता है मुझे। और मेरे ख्याल से ये वही बंदा है जो बगल वाले घर में पेटी पार्टी लूट रहा था, जिसको मैंने पेला था पेट में, पेट में जिसपे मैंने शॉट मारा था ना एडब्ल्यूएम से। मेरे ख्याल से ये वही बंदा था, क्योंकि भैया गुलाबी ड्रेस उसी की भी थी और इसकी भी थी। तो खैर जो भी सीन हो यार, अपने को क्या, अपने को किल से मतलब है। तो यहाँ पे किल मिल चुकी है, अब अपने पे गाड़ी ही गाड़ी है ना, यहाँ पे भर भर के थोप रखी होती है इन्होंने गाड़ियां अंदर, तो सीन कोई है नहीं। और ये शॉट देखो आप,
इजी शॉट है।
अब ये बंदा कतई पहाड़ पे चढ़ के सांप बना होता है तो आराम से दिख जाता है। इसे पेलने के बाद दैट पैड रस करते हैं और आखिरी सर्कल में भैया सांप का चक्कर मौत से टक्कर ना हो, ऐसा बहुत ही कम होता है। तो देखो आप,
वो पीछे था। इधर ही।
और सांप का चक्कर मतलब मौत से टक्कर, यार ये बात हर किसी को पता है आज की दुनिया में। खैर देखो यहाँ पे ना मैं ठिल जाता अगर मैं ये कोशिश करता कि मैं कवर में छुप जाऊं भैया, कहीं पे चले जाऊं, क्योंकि यार कवर के नाम पे कुछ भी नहीं था उधर, बिल्कुल ओपन था। गाड़ी की तरफ अगर मैं भगता तो वो मुझे आराम से पेल देता, लेटता तो शायद कुछ हो सकता था। लेकिन मैंने बोला भैया अब कुछ भी हो गोली चलाना शुरू करता हूं, ठीक है। तो जब भी आपके साथ ऐसा होता है ना भाई कि सांप आपको गोली पेल रहा है लेकिन उसके शॉट बहुत ही मिस कर रहे हैं, तो क्या करो, अगर आप कवर के पास नहीं हो तो गोली पेलना चालू करो। मुझे नहीं पता पत्थर पे मारो, जंगल में मारो, झाड़ी में मारो, मिट्टी में मारो, बस गोली पेलो। और पेलते पेलते ना भाई ऐसा होगा कि आपको वो बंदा दिख जाएगा, उसी डायरेक्शन में गोली पेलना, और क्या पता ना दिखे फिर भी आपकी गोलियां लग जाएं, तो वो भी सही है यार, कम से कम चांस तो होगा आप पे। क्योंकि अगर यहाँ पे मैं बचने की कोशिश करता ना, मैं सही में बता रहा हूं, मैंने नॉक हो जाना था। लेकिन मैंने बोला यार अब देखो नॉक वैसे भी होना है ऐसे भी होना है, गोली चला के नॉक होऊंगा चौड़ में। तो गोली चलाई तुम्हारे भाई ने, भाई को बंदा दिख गया गोली चलाते चलाते, और बिल्कुल पेल दी यार, सारी गोली पेल दी बंदे पे। तो बस भाई लोग यार आज की वीडियो में इतना ही। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जाते जाते वीडियो को लाइक ठोकना मत भूलना यार, इतने सारे गलत सीन थे भाई यार, बनता है एक वीडियो पे लाइक यार, लाइक बनता है, ठोक दो, नीला कर दो बिल्कुल। और उसी के साथ साथ यार नीमो टीवी में मैं डेली स्ट्रीम करता हूं और आप लोगों से बात करने की, साथ खेलने की पूरी कोशिश करता हूं जितना हो सके। और साथ ही साथ वहां पे एक बहुत बड़ा गिव अवे चल रहा है आईपैड, रॉयल पास प्लस और भी बहुत सारे गिफ्ट कार्ड्स का, तो आप उस पर जरूर पार्टिसिपेट करें। सिंपली स्ट्रीम आओ, देखो यार कस्टम रूम होते, खेलो, जीतो और आपको मौका मिल सकता है आईपैड और रॉयल पास और गिफ्ट कार्ड जीतने का। तो मुझे फॉलो करना मत भूलना नीमो टीवी पे, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाली होगी, अगर मुझे आलस नहीं आई होगी यार डाल देनी चाहिए। तो हाँ डिस्क्रिप्शन पे लिंक होगी, आप वहां से मुझे फॉलो कर सकते हो। तो कल मिलते हैं भाई लोग यार, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए, बाय बाय। और आप वन एक्स बेट भी चेकआउट कर सकते हो, उसकी लिंक कमेंट सेक्शन में होगी।